नमश्कार महप्रिया विहारी न्योज में आपका स्वागत है ट्रेन में आपने सफर तो यकीनन किया होगा जुसमें जेनरल, स्लीपर, एसी में गाड़ियों की बुग्यां बटी रहती है लेकिन किराय के कारण हर कोई जेनरल में तो सफर कर सकता है लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो एसी में सफर नहीं कर पाते हैं क्योंकि किराय में जमीन आस्मान का फर्क हो जाता है ऐसे में अगर आपको अब ये पता चले कि आप भी अब एसी में बैठ सकते हैं वो भी जेनरल टिकेट के किराय पर ही तो आप भी इस मौके को गवाना नहीं चाहेंगे क्योंकि अब रेलवे ने ऐसी विवस्था की है जोसे कि आप अगर ट्रेनों में नियमित सफर करते हैं और जेनरल कोच में सफर करते हैं तो आप भी एसी का लुफ्ट उठा सकते हैं क्योंकि अगर सब कुछ सही रहा तो यात्रियों को कम पैसे में ही एसी कोच में सफर करने का मौका मिलने वाला है रेलवे जनरल कोच को AC कंपार्टमेंट में बदलने की तयारी क्योंकि शुरू हो गई है रेलवे लंबी दूरी की ट्रेडों में जनरल कोच यानी की समाने डिबो को AC डिबो में बदलने का विकल्प तलाश रहा है ताकि उन यात्रियों को आराम दायक सफर प्रदान किया ज़ा सके जो अधिक किराया देने में सक्षम नहीं है Times of India ने सूच्रों के हवाले से बताया है कि इन सभी डिबों में 100-120 यात्रियों के बैठने की वबस्ता होगी और आम लोग इन डबों में आसानी से यात्रा कर सकेंगे इसलिए किराय को काफी कम किया गया है हाला कि रेलवे ने यह भी साफ किया है कि यह डिब्बे पूरी तरह से आरक्षित होंगे और इन में बंध होने वाले दर्वाजे होंगे यानि की जेनरल कोच में खचाखच भीड इसमें देखने को नहीं मिलेगी रेल मंत्राले में इस योज़ा पर मंथन सत्र की श्रवात हो गई है पहले एसी जेनरल क्लास के कोच का अंदर्मान पंजाब के कूपर थला में रेलवे कोच फैक्टरी में किये जाने की संभावना है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि राजधानी, श्रताबदी और बंदे भारत जैसे प्रमुख ट्रेनों को छोड़कर सभी लंबी दोडी की ट्रेनों में COVID-19 से पहले आराक्षित सामाने डिब्बे थे मगर अब ऐसे सभी कोच आराक्षित डिब्बो के रूप में चलते हैं अधिकारियों ने कहा है कि अगर आम यात्रियों को किफायती किराय पर एसी कोच में आराम से सवारी मिल सके तो यह railway की प्राथ मिकता होनी चाहिए जिसके बाद ही अब railway ने sleeper क्लास के डिब्बो में यात्रा करने का विकर चुन्ने वाले यात्रियों के लिए AC-3 ट्रायर में कम किराय वाले AC economy क्लास कोच की पेशकश की railway ने एक all AC economy train की पहली सेवा भी शुरू कर दी है बता दे कि अगर रेर्वे की योचना सफल होती है तो आम आदमी को कम पैसे में ही AC का आनंद मिल सकता है जो इसे यकीनन आम नागरिक भी अब आसानी से AC बूगी का लुफ्त उठा सकते हैं क्योंकि अब तक AC में सफर करने के लिए ज्यादा किराया देना पड़ता है जिसके कारण यात्री जैनल में ही सफर करना ज्यादा सुविधा जनक समझते हैं लेकिन अब अगर उसी कीमत में उनका सफर सुगम और आराम दायक हो जाए तो यह तो नेकी और पूछ-पूछ वाली बात हो जाएगी हाला कि अब यह नई विवस्था रेल्वे कब से शुरू करेगी इसको लेकर रेल्वे ने अभी कुछ भी साफ नहीं किया है लेकिन जब भी इस नई वस्था की शुरुआत होगी उमीद यही जटाई जा रही है कि यातरी इसका पूरा-पूरा लाब हुठा सकेंगे हाला कि आज के इस वीरो में बस इतना ही तब तक ये लिए धन्यवाद